B A second year Hindi साहित्य के पेपर फर्स्ट के अंतर्गत हम घनानंद के काव्य का अध्ययन कर रहे हैं। पूर्व के व्याख्यान में भाग चार के अंतर्गत हमने घनानंद के से संबंधित पाठ्यपुस्तक में निहित पांच जो पद हैं उनका अध्ययन किया था। आज हम घनानंद के काव्य के पाठ्यपुस्तक में छठे पद का अध्ययन करेंगे। घनानंद जैसा पूर्व में मैं आपको बता चुका हूँ, स्वच्छंद काव्य धारा में घनानंद का स्थान सर्वोत्कृष्ट है और विशेष रूप से प्रेमाभिव्यक्ति में भी अपना शानी नहीं रखते हैं। उनका काव्य उनके प्रेम के उद्गार उद्गारों का भंडार है। उनके प्रेम के संयोग पक्ष में उल्लास की जो भावना है और मादकता है वह इतनी अधिक है कि जो पाठक का हृदय वह आनंद से आप्लावित हो जाता है। और घनानंद विशेष रूप से वियोग प्रधान कवि हैं और क्योंकि संयोग सुख का समय उनको बहुत कम मिला और जब संयोग सुख उनके निकट पहुंचा तो उस समय संपूर्ण उनका जीवन जो अस्त व्यस्त हो गया, क्योंकि एकमात्र सुजान के प्रति अपना स्नेह, अपना प्रेम जो उन्होंने व्यक्त किया, उसको धोखा मिलने के पश्चात सारा जीवन उन्होंने वियोग व्यथा में व्यतीत किया और उसे सहने के लिए जैसे उन्होंने उनका जीवन हुआ हो। उनके विरह वर्णन में इतनी टीस, व्याकुलता और व्यथा भरी हुई है कि पत्थर हृदय व्यक्ति भी उसे पढ़कर द्रवित हुए बिना नहीं रह सकता। घनानंद को ऐसा कवि हृदय मिला कि वियोग के साथ साथ उन्होंने अत्यंत ही सुंदर कल्पनाओं और वह कल्पनाएं जो वास्तविक है, जीवन में अनुभूत सत्य हैं, उन सभी भावों का उन्होंने मार्मिक वर्णन किया है। इसी कारण घनानंद के काव्य में सुंदर भाव योजना का सफल चित्रण हो पाया है और इसका मूल कारण यही है कि घनानंद की प्रेमिका, जिसे वे प्राणों से भी अधिक प्रेम करते थे, उसे धोखा देकर स्वयं वह आनंदपूर्वक महलों में रहने लगी और यही जो व्यथा है घनानंद के जीवन से यहाँ आरंभ होती है और जो जीवन पर्यंत उनकी यह प्रेम व्यथा चलती रहती है। पाठ्य पुस्तक में निहित छठे पद को आप <clears throat> निकालें। रावरे रूप की रीति अनूप नयो नयो लागत ज्यों ज्यों निहारिये, त्यों इन आंखिन बानी अनोखी अघानी कहूँ नहीं आनी तिहारिये। एक ही जीव हुतो सो तो वारियो सुजान संकोच और सोच सहारिये, रोकी रहे न दे घनानंद बावरी रीजी के हाथ निहारिये। इस अवतरण में प्रेम के पपीहे घनानंद के द्वारा रचित इस पद में घनानंद ने अपने कवित से इस पद को अवतरण लिया गया है। इसमें वे प्रिय के रूप की विलक्षणता पर प्रकाश डालते हैं। रावरे रूप की रीति अनूप, यानी तुम्हारे रूप की तो तुम्हारे सौंदर्य की तो यह अनुपम ही रीत छटा है, अनोखी ही रीति है।
कहने का तात्पर्य घनानंद कि घनानंद की जो प्रेयसी सुजान है, उसके रूप सौंदर्य की जो रीति है वह अत्यंत अनोखी है, क्योंकि नया नया लागत ज्यों ज्यों निहारिए। जैसे जैसे घनानंद उसे देखते हैं त्यों त्यों वह हमेशा उनको नया लगता है। ज्यों ज्यों देखा जाता है त्यों त्यों नया लगता है। इसलिए घनानंद ने अपने प्रेयसी प्रीतमा सुजान के रूप सौंदर्य की रीति को बड़ा अनोखी बताया है कि जैसे जैसे देखा देखते हैं वैसे वैसे ही वह नया लगता है। इन आंखों को भी अनोखी आदत पड़ गई है, त्यों इन आंखिन बानी अनोखी, बानी कहते हैं आदत को, इन आंखों को भी अनोखी आदत पड़ गई है। वह हमेशा नई नई लगती है और वह उन, उनको छोड़ करके, अर्थात अपने प्रीतम सुजान को छोड़ करके इन्हें कहीं तृप्ति भी नहीं मिलती है। अघानी कहूँ नाई आनी तिहारिये, अघानी कहते हैं तृप्ति को, आनी तिहारिये देखे बिना। घनानंद कह रहे हैं कि प्रीतम सुजान के रूप सौंदर्य को देखे बिना उसे, उसको छोड़ करके इन आंखों को कहीं और तृप्ति भी नहीं मिलती है। एक ही जीव हो तो सुतो वारियो, घनानंद कह रहे हैं कि मेरे पास में तो केवल एक ही जीव था, एक ही प्राण थे, वो तो मैंने तुम्हारे ऊपर न्योछावर कर दिए हैं। हे प्यारे सुजान, संकोच और सोची संहारिए, अब मेरे शोक और चिंता को तुम ही सहारा प्रदान कर सकती हो। मैंने तो एकमात्र जो मेरा प्राण थे, मेरे प्राण है ना, वो सर्वस्व तुम्हारे ऊपर न्योछावर कर दिए हैं। अब मुझे जो ये शोक और चिंता हो रही है उसको तुम ही सहारा दे सकती हो। रोकी रहे न दहे घनानंद। घनानंद करें क्या करें, अब तो हमें इस पगली रींझ के हाथों जैसे हार गई हैं, बावरी रीझ के हाथ नहीं आ रही है। ऐसा लगता है अपने प्रीतम सुजान को उन्होंने प्रेमानुभूति से अनु व्यथित होकर के उसको उन्होंने उस पगली की संज्ञा दी है, जो यह समझ नहीं पाती है कि उसका प्रीतम उसके लिए कितना न्यौछावर है। इसलिए घनानंद कह रहे हैं कि हम तो इस पगली रीझ के हाथों हार गए हैं, यह मेरे रोकने से भी नहीं रुकती है, तुम्हारी याद रह रहकर मुझे जलाती है। दहे घन आनंद, जलाना, दहे कहते जलाना, प्रीतमा सुजान की स्मृति को को सहेज करके घनानंद कह रहे हैं कि वह स्मृतियाँ मुझे हमेशा जलाती रहती है, अर्थात वह हमेशा मुझे विरहाग्नि की भावनाओं से, उन विरह की भावनाओं से दग्ध करती रहती है। एक तरफ इस पद में संयोग हैं तो दूसरी तरफ वियोग हैं। संयोग हैं शुरू की जो दो पंक्तियां हैं और वियोग है जो अंतिम दो पंक्तियां हैं। इस प्रकार का वर्णन घनानंद के से ही संभव है कि एक ही पद में वे इन्होंने संयोग और वियोग दोनों की छटा का आकर्षण हमारे सामने प्रस्तुत कर दिया। रूप सौंदर्य की रमणीयता और नित्य नवीनता का चित्रण ऐसा लग रहा है जैसे जैसे घनानंद की प्रेमा शक्ति और गहरी होती है, निहारने का आकर्षण और बढ़ता है, वैसे वैसे उनको वियोग और ज़्यादा बढ़ता जाता है। इस पद में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार और विशेषोक्ति अलंकार का प्रयोग किया गया है। अगला पद लें सातवां। जैतो घट शोधो पेना पाऊं, कहाँ आही शोधो, कोधो जीव जारे अटपटी गति दाह की, धूम को न धरे गात सिरी परे ज्यो ज्यो जरे, डरे डरे नैन नीर बीर हरे मति आह की। जतन बुझे है सब जाको झर आगे अब, कबहू न दबे भारी भबक उमाह की। जब ते निहारे घनानंद सुजान प्यारे, तब ते अनखी आगे लागी रही चाह की। इस पद के अंतर्गत सबसे पहले आप थोड़े जो कठिन शब्द हैं उनको समझ लें। इसमें जो सौधो शब्द है पहले पंक्ति में, उसका मतलब है खोजता, खोजती हूँ, दाह जलन को कहा जाता है। और जर शब्द जो एक जगह पर आया है, आप देखें कि पांचवा जो, पांचवी जो पंक्ति है सातवें पद की, जतन बुझे सब जाको झर जर आगे, अर्थात झर मतलब ज्वाला, और भभक लपट को कहते हैं, उमाह उमंग को कहा जाता है, जो इसके अगली पंक्ति है। इस घनानंद के द्वारा रचित इस पद के अंतर्गत पूर्व राग जो होता है, अर्थात वियोग की जो अवस्था होती है, जिसमें पूर्व राग, मान, प्रवास, ये कई अवस्थाएं होती है, तो प्रेमी की पूर्व राग से संबंधित यह दशा का चित्रण किया गया है। घनानंद वियोग प्रधान कवि हैं और वियोग की जितनी अवस्थाएं हैं उनका सघन चित्रण उन्होंने किया है। साधारण अग्नि से प्रेम की अग्नि को अधिक भयंकर और विलक्षण बनाया है। यहाँ पर घनानंद ने, घनानंद कह रहे हैं कि साधारण अग्नि से प्रेम की अग्नि अधिक भयंकर और विलक्षण कैसे है, उसको यहाँ इस रूप में वो स्पष्ट करते हैं। जब से आनंद के घन प्यारे सुजान को देखता है, तब से मेरे हृदय में चाह की एक विचित्र आग लग गई है। जैतो घट सौंधो पे न पाऊं कहीं आस दोसो, कौंधो जीव जारी अटपटी गति दाह की। विरहिणी नायिका कहती है, सखी, जितना ही शरीर मेरा अंतर्दाह, जितना ही शरीर में खोजती हूँ, पता ही नहीं चलता कि मेरे जीव को कौन जला रहा है। जैतो घट सौधो पे न पाऊं कहाँ आई सो, मुझे तो पता ही नहीं चलता कि मेरे जीव को कौन जला रहा है, यह आग कहाँ से जल रही है, कहाँ आई शोधो कौधो जीव तारे अटपटी गति दाह की। इस आग की तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है, क्योंकि यह आग सामान्य आग नहीं है, यह आग प्रेम की अग्नि है और यह कहाँ से जलती है? यह तो जो प्रेमी व्यक्ति है जिसने इस पीड़ा को भोगा वही पहचान सकता है। इस कारण से प्रेम की जो यह अग्नि है उसके जलन की गति बड़ी विचित्र होती है। सामान्य आग में तो क्या होता है? धुआं होता है। धूम को न धरे गात। सामान्य आग में धुआं होता है, लेकिन इसमें तो कोई धुआं भी नहीं उठता है। धूम को न धरे गात, सीरी परे ज्यो ज्यो परे। और जैसे जैसे यह आग लगती है, शरीर शीतल पड़ता जाता है। विरोधाभास अलंकार है यहाँ पर देखिए, सीरी परे ज्यो ज्यो जरे, यानी जैसे जैसे सीरी शीतलता, जैसे जैसे इस इसके शरीर पर शीतलता पड़ती है, वैसे वैसे ये और अधिक दग्ध होती है। सामान्यतः क्या होता है, जब आग पर शीतलता यानी ठंडा पानी पड़ता है या उसको शीतलता प्रदान की जाती है तो वह तृप्त हो जाती है, आग समाप्त हो जाती है। लेकिन यहाँ पर घनानंद कह रहे हैं कि वह तो और ज़्यादा भड़क रही है। आंखों में पानी टपकता है जो आह भरने की मति को भी नष्ट कर देता है। घनानंद कह रहे हैं कि ढेर नैन नीर बर हरे मति आह की, मति बुद्धि। आंखों में पानी टपकता है, वो आह भरने की गति को नष्ट करता है। इस ज्वाला में सभी इसे बुझाने के यत्न किए गए हैं, कोई काम नहीं आया। जतन बुझे जाको सब जर जागे। इस ज्वाला की आग को बुझाने के लिए जितने भी जत्न यत्न किए गए हैं वह सब व्यर्थ गए हैं और यह आग तो और भी ज़्यादा भड़क रही है। अब दबाने से भी यह नहीं दब रही है। उमंग की यह जो आग है, प्रेम की अग्नि की उमंग की यह आग और ज़्यादा भड़क जग गई है जैसे जैसे इसको बुझाने का प्रयास किया जाता है। जब ते निहारे घनानंद सुजान प्यारे, तब ते अनखी लागी रही चाह की। घनानंद कह रहे हैं कि जब से उस प्राण प्यारे प्रीतम सुजान, आनंद के घन सुजान प्रीतम को जब से देखा है, तब से प्रेम की अनोखी आग घनानंद कह रहे हैं मेरे हृदय में लग गई है। तब ते अनखी लागी रही चाह की, जब से अनोखी आग मेरे हृदय में लग गई है। प्रेम की आग और सामान्य आग का एक तुलनात्मक विश्लेषण यहाँ पर किया गया है और दोनों की यहाँ समानता और असमानता का जिक्र घनानंद ने इस पद में किया है। नायिका की जो तीव्र विरह व्यथा और व्यवस्था का जो चित्रण है वह सामान्य जो आग होती है उस आग से और ज़्यादा भारी है और ज़्यादा भयंकर है। साधारण अग्नि से प्रेम की अग्नि को अधिक भयंकर और विलक्षण यहाँ पर घनानंद के द्वारा बताया गया है। यमक, पुनरुक्ति प्रकाश, व्यतिरेक, विरोधाभास, अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। विरहिणी के दर्शन जन्य प्रेम और उसकी विरह दशा का जो वर्णन है उसके वह बहुत ही उत्कृष्ट बन पड़ा है। और घनानंद ने यहाँ पर प्रेम की जो अग्नि है उसकी विलक्षणता पर विशेष रूप से प्रकाश डाला है।